Hello beautiful and powerful ladies, कैसी हैं आप? आज मैं आपके सामने एक नया पेस्ट लेके आई हूँ जो आपके बालों को महरून कलर देगा, जिसमें कि यहाँ पे मैंने चाय का पानी रेडी कर लिया है। अब इसमें मैंने कॉफ़ी मिलाया है और कॉफ़ी के बाद मैंने Hibiscus पाउडर मिक्स किया है। Hibiscus पाउडर भी रेड कलर का होता है, जिससे कि बालों में मरून कलर आपके आएगा।
रेड और ब्लैक का कॉम्बिनेशन ही आपके बालों में मैरून कलर लेके आएगा।
Hibiscus आपके बालों को जड़ों को मजबूत करता है, डैंड्रफ और इचिंग को भी रिमूव करता है कलर के साथ साथ, और बालों में कंडीशनिंग और शाइनिंग भी देता है। ये पेस्ट पूरी तरीके से होममेड है, नेचुरल है। इससे को लगाने से किसी भी तरीके का कोई भी नुकसान नहीं होगा। यहाँ पे मैंने Kattha powder भी मिलाया है। Kattha powder से भी कलर बहुत ही अच्छा आता है बालों को। चाय की पत्ती के पानी को, Kattha powder को, Hibiscus पाउडर को, मेहंदी को और कॉफ़ी को अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि उसमें तरी, कोई भी तरीके का लम्स ना पड़े। इस पेस्ट को बना के ओवरनाइट रख देना है। नेक्स्ट डे इसको मॉर्निंग में लगाना है और इसको सिर्फ दो घंटे ही बालों में रखना है। इसको कैसे लगाना है इसके में मैंने कई सारे वीडियो बना रखे हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप जाके चेकआउट कर लीजिएगा। इस पेस्ट को स्मूथ बनाने के लिए चम्मच से बराबर चलाते रहना चाहिए जब तक पूरी तरीके से पेस्ट स्मूथ ना हो जाए। नेक्स्ट यहाँ पे मैं आपको बताऊंगी कि हेयर वॉश कैसे करना है। मेहंदी हेयर वॉश के बारे में कई लोगों ने मेरे से पूछा है कि मेहंदी हेयर वॉश कैसे करना है, ये भी आप बताइए। मेहंदी को ज़्यादा देर तक बालों में नहीं रखना चाहिए, सिर्फ दो घंटे तक ही रखना चाहिए ताकि मेहंदी पूरी तरीके से सूखने ना पाए, हल्की सी गीली रहे। यहाँ पे मैंने बालों को पोंछने के लिए बहुत ही सॉफ्ट कपड़ा ले रखा है होजरी का। आपको भी ऐसे ही कोई भी सॉफ्ट कपड़ा लेना है। मेहंदी को बालों में पूरी तरीके से सूखने नहीं देना, जब हल्का सा गीला रहे तभी आप इसको टैप के नीचे करके इसको अच्छे से वॉश कर लीजिए। मेहंदी जब भी आप बालों में लगाएं तो हमेशा नल के नीचे ही वॉश करें, इससे आपके बालों में ज़्यादा जोर भी नहीं पड़ेगा और धीरे धीरे से मेहंदी भी पूरी तरीके से बालों से निकल जाएगी। और बहुत ही जेंटली हाथों को यूज़ करना है, बहुत ज़्यादा रब नहीं करना है क्योंकि वो ड्राई होती है, उससे बाल भी टूट सकते हैं। बालों से जब मेहंदी पूरी तरीके से निकल जाए तो इसको सॉफ्ट कपड़े से लपेट के सुखा लेना है। अगर आपके पास धूप आती है तो धूप में भी आप सुखा सकते हैं। सो, दोस्तों, कैसा लगा मेरा आज का वीडियो? अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को शेयर भी करें और लाइक ज़रूर करें। आपके एक लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है और मैं और वीडियो इसी तरह आपके सामने लाती रहूँगी मेहंदी से रिलेटेड। और अगर आपके पास किसी भी तरीके का कोई भी क्वेश्चन है, कंफ्यूजन है, तो प्लीज़ आप उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के भेजिए, मैं उसका रिप्लाई करूँगी।